डेंगू का मच्छर काफ़ी तेज़ी से संक्रमित कर रहा है। देश भर में डेंगू के मामले बढ़ते जा रहे हैं। यह एक हड्डी तोड़ बुखार है, जिसमें शरीर एकदम बेजान हो जाता है और डेंगू होने पर प्लेटलेट्स अचानक गिरने लगती है। डेंगू में प्लेटलेट्स कम होने पर घाव से बहुत देर तक ब्लीडिंग होती है। नाक से खून आना, मसूड़ों से खून आना, पेशाब या पॉटी में ब्लीडिंग होना, ये प्लेटलेट्स के कमी के लक्षण हैं। लेकिन दोस्तों, कुछ विशेष पत्तों का सेवन कर प्लेटलेट्स को बढ़ाया जा सकता है। खास बात यह है कि ये पत्ते आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। इसके साथ ही ये बेहद कारगर भी हैं। तो आइए जानते हैं वे पत्ते कौन से हैं। नंबर वन पर है तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते में काफ़ी सारे औषधीय गुण होते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं या डेंगू के लक्षणों को खत्म करने में मदद करते हैं। थोड़े से पानी में तुलसी के पत्तों के साथ काली मिर्च का भी उबाल लें और गुनगुने होने पर इसका सेवन करें। इससे इम्यूनिटी बढ़ती है और तेज़ी से प्लेटलेट्स बढ़ाने में मदद करती है। नंबर टू पे है पपीते का पत्ता। पपीते के पत्तियों में पापेन जैसे एंजाइम पाए जाते हैं। ये तत्व प्लेटलेट काउंट सामान्य करते हैं। नंबर थ्री है मेथी की पत्ती। मेथी की पत्तियों में काफ़ी सारे पौष्टिक तत्व होते हैं, जैसे सेलेनियम, मैग्नीज, आयरन, कैल्शियम आदि। यह सारे पोषक तत्व बीमारियों से बचाने में आपकी मदद करते हैं। डेंगू से जूझ रहे हैं तो मेथी के पत्तों का पानी में डालकर उबाल लें और उस पानी को पी लें। नंबर फोर है गिलोय। गिलोय का सेवन करने से प्लेटलेट्स में बढ़ोतरी होती है। इसकी शाखाओं को पानी में उबाल लें और उस पानी को पी लें। इसका सेवन करने से इन्फेक्शन का रिस्क भी काफ़ी कम होता है। नंबर फाइव पर है हर सिंगार के पत्ते। हर सिंगार के पत्ते डेंगू से ठीक होने के लिए हर सिंगार के पत्ते भी काफ़ी मदद करते हैं। इन पत्तों को एक गिलास पानी में मिलाकर उबाल लें। जब पानी उबल जाए तो पत्तों को अलग कर दें और पानी का सेवन कर लें। नंबर सिक्स है नीम की पत्ती। नीम की पत्तियों का इस्तेमाल दवाई के रूप में प्राचीन समय से होता आया है। नीम के पत्ते इन्फेक्शन खत्म करने में मददगार होते हैं। के पत्ते का सेवन करने से इम्यून सिस्टम बढ़ता है, जो कि डेंगू के असर को भी कम करता है। नंबर सेवन है तेज पत्ता। तेज पत्ता का सेवन खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। क्या आप जानते हैं कि इसका सेवन करने से शरीर में प्लेटलेट्स बढ़ाने में भी मदद मिलती है? तेज पत्ता को पानी में डालकर उबाल लें। इसके बाद इस पानी को दिन में तीन से चार बार पी सकते हैं। इससे आपका प्लेटलेट्स भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यह जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट दें। Thanks for watching.